हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चानल कैसे हैं आप सभी अगर आप लॉट कराए हैं तिंक्यू सो माच आज मैं आपसे डिसकस कर रही हूं मेरे बच्पन का एक एक्सपेरियेंस और वो है मेरा स्ट्रेंज ड्रेम एक्चुली सिंस चाइल्ड होड मैं बहुत कर मैं खुछ से स्टडी करती थी और मैक्सिमम आइकम सेकेंड पोजेशन इन मैं क्लास बट देन टू एक ड्रीम था जो बार-बार मुझे आता था और वह यह था कि मैं एक्जाम दे रही हूं और कोश्टन पेपर मैंने रिसीव किया और मुझे उन कोश्टन के आंसर सी नह सबक्राइब सम्टाइब मैं देखती थी कि मैं एक्जाम ग्राइब जो है एक्जाम में बैठे उन रहे हूँ और जब भी मैं जागती थी तो मैं यह सोचती थी कि reality में तो exam center में कभी मैं सत ऐसे नहीं हुआ कि मैं परिशान हूँ या फिर मुझे questions के answers ना आते हूँ या फिर में पस book ना हो या फिर कोई और subject का paper हो और मैं कोई और subject prepare करके चले गई हूँ तो यह dreams क्या है यह जो मुझे बार- बार बार एंड एक्जाम के जो dreams हैं इतनी बार-बार आने लगे एंड इवन जब मेरा student का जो था criteria complete हो गया मैंने जॉब जॉइन कर ली मैं well settled हो गई then two यह dreams मुझे बार-बार आते थे कि मैं examination center में बैठी हूँ और मुझे paper में ना कुछ आए नहीं रहा कुछ समझ में नही थी कि यार मतलब reality में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुझे exam center में कुछ ना आता हो लेकिन यह कौन से dream है जो मुझे बार-बार आते रहते हैं बार-बार मुझे परिशान करते रहते हैं seriously मैं सपने में इतना ज़्यादा परिशान हो जाती थी मुझे असा लगता था कि like मेरी तो life आफी ओवर हो गई है क्योंकि reality में मैंने कभी ऐसी situation face नहीं करी थी कि मुझे exam में कुछ ना आता हो और सपने में जब मैं देखती थी कि मुझे exam में कुछ नहीं आता तो मैं मतलब अपने आप इतना नलायक और इतना stupid वह फील करती थी और मुझे ऐसा लगता था कि like मतलब मेरी तो बहुत insult हो गई क्योंकि reality में तो कभी exam में ऐसा हुआ नहीं कि हमेशा second position मेरी आती थी class में कि मुझे question paper का solution आता हो और सपने में मुझे लगना कि है मुझे paper का solution नहीं आता और एकदम घबरहाट वाली feeling हो नहीं एकदम परिशानी वाली feeling हो नहीं और मैंने जब job join करी तब भी मुझे dreams आते रहते थे फिर मेरी study को छोड़े हुए काफे time हो गया मतलब study को complete करे हुए then too यह dreams मुझे exams के आती ही रहे लेकिन जब मुझे पता चला I am in twin flame journey after a long time and मुझे यह realize हुआ कि मुझे spiritually awakened होना है एक और study मेरे लिए है जो divine guided है वो मुझे करनी है after that यह dreams आना automatically बंध हो गए समझ रहे हो आप यह क्या हुआ मेरे साथ हाँ बाद में dreams आना बंध हो गए और बिल्कुल बंध हो गए you can't imagine कि यह बिल्कुल बंध हो गए तो मुझे रियलाइज हुआ अब जाकर मतलब एक दो दिन से मैं बैठे बैठे सोच रही थी एक्चुली इन दिनों बच्चों के एक्जाम्स चल रहे हैं तो मैं सोच रही थी कि मुझे एक्जाम के ड्रीम बार बार पर परिशान करते थे और स्प्रिच्वली जर्नी जॉइन करने के बाद यह ड्रीम आने एकदम बंध हो गए ऐसा कैसे हुआ तो फिर कल से सोचते सोचते मेरे धिमाग में यही चीज चल रही थी कि एक्चुली गोड बता रहे थी मुझे कि एको स्टडी है जो तुम्हें करनी है एको स्टडी है जिस में किसी को एसे ड्रीम आते हैं अगर आते हैं तो आप अपना experience comment box में लिखना ज़रूर मैं रिट करूंगी ओके लेकिन मेरा यह experience काफी यूनीग था मुझे लगा कि i should share this experience with you so मैं इसको share किया अबभी के लिए इतना ही thank you so much for watching have a lovely day may God bless you all